Hi friends, welcome to MyPathshala. मैं जेबी से कि आप सब लोगों का स्वागत करता हूँ इस चैनल में। सुबह के छः बजे हम लोग सीखेंगे वोकैब, और कल का आपका VOCAB SHOW नहीं आया था, okay, I am sorry for that, I was ill. So आज से हम लोग कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। तो आज वोकैब का आपका डे सेवेंटी है आपका, ओके। तो सेवेंटी डेज हो गए, तो जिन्होंने जिन्होंने भी पुराने वीडियोस मिस किए प्लीज़ playlist में जाके सारे वीडियोस देख ले एक बार, रिविजन भी कीजिए उसका, बार बार देखिए, ठीक है। And let's start, okay, let's start with the first word. Yes, facetious, okay, facetious is the first word. ये देखिए, और सारे वर्ड जो है आपके ये मैंने नॉर्मल लिविस से उठाए हैं, बहुत ही अच्छे वर्ड्स है। हो सकता है कि पहले रिपीट भी हो गया हो, ऐसा नहीं है, uh, हो सकता है, लेकिन ये बहुत ही इंपॉर्टेंट अच्छे वर्ड्स है, ठीक है। Facetious, facetious is the first word, fine. And उसका मीनिंग ये एक एडजेक्टिव है बेसिकली, ठीक है, एडजेक्टिव है, ध्यान रखिए इसका, जिसका मीनिंग क्या है आपका, not meant to be taken seriously and या फिर which is amusing या फिर कॉमिकल, ठीक है। जो अम्यूजिंग होता है, जिसको हम लोग सीरियसली नहीं लेते हैं, उसको बोलते हैं हम लोग फेसिशियस, ठीक है। जैसे कि इस इमेज को आपने टॉम एंड जेरी कार्टून देखा होगा, तो ये काफ़ी फनी होता है, ठीक है। टॉम एंड जेरी के बीच में काफ़ी लड़ाई झगड़े होते रहते हैं और हमेशा जेरी ही जीतता है, तो वही है। तो this is a very facetious event, you can see, which is which can not be taken seriously. हम लोग सीरियसली इसको ले नहीं सकते और वो अम्यूजिंग है, हमें हंसी आती है, ठीक है, हमें फनी लगता है, हमें कॉमिकल लगता है, ओके। तो ये हो गया इसका मीनिंग। सिनोनिम्स इसके जान लेते हैं। सिनोनिम्स क्या हो जाएंगे, अगर कॉमिकल है, अम्यूजिंग है, तो पहला आपका क्या हो गया, ब्लिथ। ब्लिथ मतलब क्या होता है कि विच मतलब जो केयर फ्री रहता है, काफ़ी काफ़ी कैजुअल से रहता है, जो सीरियस नहीं होता अपने लाइफ में, that is called blithe, fine. बहुत ही अच्छा वर्ड है, इसको लिख लीजिए। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट वर्ड है that is ड्रॉल। ड्रॉल का मतलब क्या होता है आपका, फनी होता है एक तरह से, रिडिकुलस भी हो सकता है, अम्यूजिंग हो सकता है, कॉमिकल, तो ये सारे मीनिंग ड्रॉल मीन करेगा। लेकिन ब्लिथ का जो मीनिंग होता है वो थोड़ा सा कैसा है कि मतलब जो केयर फ्री होता है, जो थोड़ा सा कैजुअल अप्रोच रखता है अपने लाइफ के लिए, ठीक है, जो उतना लाइफ को उतना सीरियसली नहीं लेता, एकदम मजे में जीते हैं उनको बोलते हैं ऐसा, ठीक है। Next humorous, humorous is a very good word also, ठीक है। तो ह्यूमरस, ब्लिथ, ड्रॉल, ये सारे इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। एंटोनिम्स क्या हो जाएंगे इसके, अगर अम्यूजिंग है तो इसका उल्टा क्या हो जाएगा, unamusing, fine. Unamusing is the antonym, sorry first antonym. Next unamusing ये हो गया, और इसका बहुत ही ज़्यादा एक्सट्रीम ऑपोजिट क्या हो जाएगा, एक तो ट्रॉमेटिक, ठीक है, जिससे किसी को ट्रॉमा वगैरह हो जाए, तो ट्रॉमेटिक is adjective जो कि क्या मीन करेगा, बहुत ही सीरियस, ठीक है, बहुत ही सीरियस ट्रॉमेटिक इवेंट ऐसा बोलते हैं हम लोग। ट्रॉमेटिक हो गया। नेक्स्ट सीरियस हो गया, सॉम्बर हो गया, सॉम्बर भी हो सकता है, ठीक है। तो ये सारे क्या हो जाएंगे, इसके एंटोनिम्स हो जाएंगे। ये रहा इसका इमेज, है ना। एंड यूसेज क्या हो जाएगा, he was offended at the facetious remark of his friend, ठीक है। Facetious that means what, very funny या फिर अम्यूजिंग, ठीक है, उस रिमार्क्स लेकिन वो ऑफेंड हो गया, ओके। तो ये वर्ड ये ठीक है, इसके इसका meaning not meant to be taken seriously, comical, amusing. ये इसके सिनोनिम्स ब्लिथ, ड्रॉल या फिर ह्यूमरस। एंटोनिम्स क्या हो जाएंगे, अनअम्यूजिंग, ट्रॉमेटिक या फिर सीरियस एंड सेंटेंस, ठीक है। जो नेक्स्ट वर्ड है उसको डिस्कस कर लेते हैं। नेक्स्ट वर्ड जो हमारे पास है फेसाइल।
फैसाइल एक बहुत ही अच्छा वर्ड है। देखिए ये सब वर्ड्स में आप कंफ्यूज हो सकते हो, तो इसलिए मैंने एक साथ रख दिया इसको, और सारे वर्ड्स आपके एफ से ही है। Okay, facile is the next word which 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 means what, which can be easily done, something which can be easily done, ठीक है, जो बिना एफर्ट डाले ही अगर हो जाता है उसको बोलते हैं हम लोग facile. Okay, easily done, performed और अचीव, या फिर सुपरफिशियल। अगर कोई भी चीज़ अगर आप लोग आसानी से करते हो, ठीक है, कोई भी नॉलेज आपको अगर आसानी से प्राप्त होता है तो वो नॉलेज कैसा होता है, सुपरफिशियल नॉलेज होता है कि नहीं, ज़्यादा आपको उसमें डीप नहीं होता आपका आपका नॉलेज, ठीक है, जो डेप्थ है वो वो कम रहता है। जो चीज़ हमेशा ध्यान रखिए, जो चीज़ आसानी से हो जाता है ना वो चीज़ उतना महत्व मतलब इंपॉर्टेंस नहीं रखता है, क्योंकि all good things takes time, ठीक है, it will it will require hard work also. So facile का मीनिंग है easily done, okay, easily done, performed और अचीव्ड, या फिर सुपरफिशियल। ओके फाइन, तो सिनोनिम्स को जान लेते हैं। सिनोनिम्स क्या हो सकते हैं इसके? सिनोनिम्स इसके एक तो है एफर्टलेस, जो मैंने आपको बोला है। एफर्टलेस क्यों? क्योंकि जो आसानी से कर सकते हैं, आसानी से अचीव कर सकते हो तो एफर्टलेस ही होगा। ओके, नेक्स्ट हैस्टी। अगर हम लोग कोई चीज़ अगर हम लोग आसानी से करते हैं, हम लोग फटाफट करते हैं कोई काम, तो हम लोग उसको जल्दी कर लेते हैं, हम लोग उसको something which is hasty. Okay, तो हैस्टी हो गया। एक होता है डेफ्ट, अगर आप आसानी से कर पाते हो तो आप क्या पता बहुत ज़्यादा स्किलफुल हो आप, ठीक है, आप स्किलफुल भी हो सकते हो, आप एड्रॉइड हो सकते हो। एड्रॉइड, एड्रॉइड का मीनिंग क्या होता है? स्किलफुल। नेक्स्ट एक और अच्छा वर्ड है एडेप्ट, ठीक है, एडेप्ट नहीं है एडेप्ट। तो all this means what, skillful, आपका lot of skills. Fine, antonyms क्या हो जाएंगे अगर इजीली डन और achieved? Arduous. Arduous, arduous means what? Arduous efforts, the efforts, ठीक है, मतलब जिसमें बहुत ज़्यादा हार्डवर्क लगता हो, बहुत ज़्यादा पेन लगता हो, उसको बोलते हैं हम लोग आर्डुअस। आर्डुअस, फाइन, आर्डुअस हो गया। एक तो हो गया इन्वॉल्व भी होगा, अगर आप किसी चीज़ को अगर आप <clears throat> लाइटली लेते हो उसी को वही फैसाइल होता है, ठीक है, आसानी से कर लेते हो आप, तो उसका उल्टा क्या हो जाएगा आपका, इन्वॉल्व, बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व हो गया आप उसमें, ठीक है, तब उसमें आप बहुत ज़्यादा एफर्ट भी डालोगे, और एफर्टलेस इसका सिनोनिम है। ओके, नेक्स्ट प्रोफाउंड। प्रोफाउंड मतलब डीप है, डीप। सुपरफिशियल आपका ऊपर ऊपर का हो जाता है, इसका मीनिंग होता है। Profound means something which is very deep. Okay, and this is the image. Okay, एक हाथ से पुशअप लगाना इस बच्चे के लिए काफ़ी क्या है, फैसाइल टास्क है, बहुत ही काफ़ी आसानी से कर, ठीक है, कर रहा है या फिर कर रही है, ठीक है, because it is smiling, ठीक है, फाइन। तो यूसेज क्या हो जाएगा, it was a facile victory for the Indian team. कोई भी क्रिकेट मैच का ले लो, ठीक है, इंडियन टीम ने बहुत आसानी से विक्ट्री हासिल कर ली, उसको बोलते हैं हम लोग फैसाइल विक्ट्री। फाइन, तो इजीली डन, परफॉर्म्ड और अचीव सुपरफिशियल इसका मीनिंग हो गया। एंटोनिम सिनोनिम्स ये हो जाएंगे एफर्टलेस, हैस्टी, डेफ्ट, एड्रॉइड, एडेप्ट, ये सब। एंड एंटोनिम्स क्या हो जाएंगे, arduous, involve, profound. Okay, and this is the image. Fine, चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट वर्ड है हमारे पास फार्सिकल। फार्सिकल जो वर्ड है आपका फार्स वर्ड से आता है, फार्सिकल, ठीक है, ओके फाइन। इसका मीनिंग क्या है, रिडिकुलस फनी। रिडिकुलस फनी, जैसे कि यहाँ पे अगर आप इमेज देखोगे, ठीक है, कुछ ट्रम्प ने कुछ हमेशा ये कुछ फनी कहता है, है ना, ट्रम्प, डोनाल्ड ट्रम्प, तो डोनाल्ड ट्रम्प ने कुछ बोला होगा तो हिलेरी क्लिंटन को, सॉरी ओके, उसको काफ़ी मतलब, अ, ठीक है, काफ़ी हंस रही हो। So he spoke something farcical, ठीक है, which is incredibly what funny, ridiculous you can say. So this is the meaning of farcical, जो फार्स वर्ड से आता है। इसके सिनोनिम्स क्या हो जाएंगे? एक तो हो गया आपका लुडिक्रस, लुडिक्रस और रिडिकुलस दोनों ध्यान रखिए, बहुत ही अच्छे सिनोनिम्स होते हैं, ridiculous and ludicrous, fine. Next एक होता है कि preposterous. Preposterous is also very very good word. Preposterous का मीनिंग क्या होता है? Something which is done without any reason, something which is based on no reason, ठीक है, मतलब कोई रीजन में कोई बेस नहीं है तो कब होता है प्रीपोस्ट्रस? प्रीपोस्ट्रस अगर रीजन में बेस नहीं है तो क्या हो गया? फनी टाइप हो गया वो, ठीक है, कोई रीजन मतलब कोई मतलब कारण है ही नहीं, ठीक है, रीजन कोई there is no reason, that is something which is preposterous, fine. Next एक तो होता है आपका रिसिबल, ठीक है, ये काफ़ी अच्छा वर्ड है, इसको भी मार्क कर लीजिए आप, ये शायद हो सकता है आपके लिए नया हो, रिसिबल, ठीक है। इसका मीनिंग क्या होता है आपका? रिडिकुलस, फनी, ठीक है, रिसिबल। तो note this word, fine. Antonyms क्या हो जाएंगे? एक तो हो गया आपका फनी है तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा? सिंसियर हो गया एक, ठीक है। सिंसियर कब होता है? जब लोग मतलब क्या होता है लाइफ को सीरियसली लेते हैं। सीरियस और सिंसियर में अंतर है, लेकिन थोड़ा सा मैं उस सेंस में आपको समझा रहा हूँ। तो एंटोनिम्स क्या हो जाएंगे? सिंसियर हो गया या फिर सोबर, सिंसियर सोबर, या फिर आपका ग्रीम। ग्रीम मतलब भी सीरियस ही होता है, सोबर मतलब भी सीरियस ही होता है, ठीक है, एक तरह से sincere, sober, grim, fine. Sentence क्या हो जाएंगे? हो जाएगा he gave farcical answer when asked about his whereabouts. पूछा कि भाई कहाँ जा रहे हो, कहाँ रहते हो, तो उसने बोला है कि मतलब काफ़ी फनी सा आंसर दिया। Okay, so farcical answer, fine. तो farcical word, ridiculous, funny, ludicrous, preposterous, risible is the are the word synonyms. Antonyms क्या हो जाएंगे? सिंसियर, सोबर, ग्रीम वगैरह, फाइन। चलिए जो नेक्स्ट वर्ड है उसको डिस्कस कर लेते हैं। नेक्स्ट वर्ड हमारे पास क्या है? Flagrant. Flagrant is a very good word. Flagrant का मीनिंग क्या होता है? शॉकिंगली ऑब्वियस या फिर glaring. Shockingly obvious that means अगर आप इमेज को देखोगे कि कैमरे में इसको देख रहा है टीवी में, या फिर जो रेफरी वगैरह है, रेफरी के सामने कितना बड़ा फाउल किया, ठीक है, ये कुछ मतलब स्कोर करने जा रहा होगा, बास्केटबॉल है, ठीक है, बॉल डालने जा, जा रहा होगा बास्केट में, लेकिन काफ़ी मतलब उसको हैंड से काफ़ी उसको वो किया है, हिट किया, फाउल किया है। तो ये जो फाउल है which is what, which is very obvious, सबको दिख रहा है ये चीज़, so that's why it is what flagrant, या फिर आप कह सकते हो ऑब्वियसली शॉकिंगली ऑब्वियस या फिर ग्लेयरिंग, ठीक है। जो ये थोड़ा सा नेगेटिव वर्ड है थोड़ा सा, अगर आप ओपनली अगर कोई चीज़ अगर गलत काम करते हो उसको बोलते हैं हम लोग फ्लैग्रेंट। जैसे आपका ट्रैफिक लाइट, ट्रैफिक लाइट आपने जंप कर लिया तो सब देख ही रहे, आप जंप करके आप मतलब 120 किलोमीटर में आप चला रहे हो, तो that is something which is flagrant violation of traffic laws, fine, which is very obvious, fine, yes. तो चलिए जो एंटोनिम्स है उसको डिस्कस कर लेते हैं फ्लैग्रेंट के, ओके, फ्लैग्रेंट वर्ड के एंटोनिम्स, सॉरी सिनोनिम्स। एक तो हो गया हेनस, हेनस क्राइम हम लोग कहते हैं heinous crime, that means which is glaring, which is flagrant, which is shocking, which is, ठीक है। And egregious, egregious is also a very good word, ठीक है, एग्रीजियस इसको मार्क कर लीजिए, which is what extremely bad, उसको कहते हैं हम लोग एग्रीजियस, फाइन। या फिर एट्रोसियस, एट्रोसियस बहुत बहुत अच्छा वर्ड है, एट्रोसियस, फाइन। तो heinous, egregious, egregious and And atrocious. Fine, these are the synonyms of flagrant. Antonyms क्या हो जाएंगे इसके? माइल्ड हो जाएंगे। एक तो हो गया माइल्ड आपका, नेक्स्ट हो गया आपका ऑब्स्क्योर या फिर रिस्ट्रेन्ड। ओके फाइन, माइल्ड किस लिए? क्योंकि ये क्या है, जो क्राइम होता है काफ़ी शॉकिंग होता है काफ़ी, तो इसलिए इसका जो इंटेंसिटी अगर उसको माइल्ड कर दिया जाए तो ऑब्वियसली इसका एंटोनिम हो जाएगा वो चीज़। नेक्स्ट ऑब्स्क्योर, ठीक है, ये ऑब्वियस है, flagrant is something which is obvious, जो काफ़ी क्लियर होता है, क्लियरली एकदम खराब चीज़। तो अगर आप इसका ऑब्स्क्योर ले लोगे तो ये क्या होगा, ढका हुआ रहेगा एक तरह से, जो क्लियर नहीं होगा, ऑब्स्क्योर। नेक्स्ट रिस्ट्रेन मतलब होता है कंट्रोल्ड, तो वही है, कंट्रोल इसका ऑपोजिट हो जाएगा। यूसेज क्या हो जाएगा, what a flagrant violation of law, जैसे मैंने आपको बोला है flagrant violation of law, that means जैसे jumping of traffic lights openly एकदम, तो उसको बोलते हैं हम लोग फ्लैग्रेंट हम लोग कह सकते हैं, ठीक है। जो लास्ट वर्ड है उसको डिस्कस कर लेते हैं, विच इज कॉल्ड फॉरबियर, ठीक है। फॉरबियरेंस इसका नाउन होता है, ध्यान रखिए, अच्छा वर्ड है काफ़ी। ओके, फॉरबियरेंस इसका नाउन होता है। फॉरबियर मतलब होता है कि किसी चीज़ से एब्सटेन करना, रिफ्रेन करना, अपने आप को डिसिस्ट करना, अपने आप को रोकना, वैसा ना करना, ठीक, अपने आप को कंट्रोल करना, रेस्ट्रिक्ट करना, एब्सटेन करना, रिफ्रेन करना, या फिर <clears throat> डिसिस्ट फ्रॉम, ठीक है, इसको भी कहते हैं हम लोग, क्या कहते हैं हम लोग, फॉरबियर करना कहते हैं, जो कि एक वर्ब है। फाइन, एब्सटेन फ्रॉम या फिर रिफ्रेन फ्रॉम, विथहोल्ड या फिर desist from. Okay, so these are the synonyms, that means what, abstain करना, अपने आप को रोकना, ओके, या फिर आपका इनहिबिट करना, अपने आप खुद के ऊपर खुद को प्रोहिबिट करना किसी काम को करने से पहले, ठीक है, रोकना अपने आप को, इनहिबिट करना या फिर डिसिस्ट करना, डिसिस्ट फ्रॉम होता है, एब्सटेन फ्रॉम होता है। ओके, इनहिबिट से आपका एक पड़ा था inhibitions, you can say. Fine, so these are the synonyms. Antonyms क्या हो जाएंगे आपके, अगर आप अपने आप को खुद को रोक रहे हो, let go is the antonym, opposite क्या हो जाएगा, हो जाएगा लेट गो हो जाएगा, या फिर एनकरेज, ठीक है, यहाँ पे आप अपने आप को रेस्ट्रिक्ट कर रहे हो, कंट्रोल कर रहे हो, तो एनकरेज क्या हो जाएगा इसका, एंटोनिम हो जाएगा इसका। एनकरेज या फिर कंटिन्यू करना, ये एक तरह से रोकना भी कहते हैं इसको, है ना, फॉरबियर को, तो कंटिन्यू करना will be the antonym. Okay, encourage, let go and continue, these are the what antonyms of forbear. Fine, withhold का, विथहोल्ड भी इसका मीनिंग है। फाइन, जैसे कि ये आप देख रहे हो आप, ठीक है, कोई जगह आप जाते हो, सपोज किसी म्यूजियम में जा रहे हो, तो वहाँ पे अगर कैमरा अलाउड नहीं है तो ठीक है, तो ये आपको फोटो रहेगा कि भाई यहाँ पे कैमरा अलाउड नहीं है, या फिर कहीं पे भी कुछ भी का सेल फोन अलाउड नहीं है, तो ऐसा एक मार्क क्या रहता है इसमें बोलते हैं कि this is not allowed, okay, you should abstain, okay, you should, आपको कंट्रोल करना चाहिए सब में, refrain from using camera. Fine, तो यूसेज क्या है, Sidhu can not forbear a laugh at any joke, joke. Fine, तो आपने देखा होगा कि कोई भी कॉमेडी शो में वो हंसते रहता है, वो अपने आप को रोक नहीं पाता वो, ठीक है, he can not restrict himself, he can not abstain, he can not refrain himself, withhold नहीं कर पाते अपने आप को या फिर इनहिबिट नहीं कर पाते हैं। तो चलिए एक बार रिवाइज कर लेते हैं। Forbear that means to refrain from, withhold करना या फिर एब्सटेन करना, इनहिबिट करना, डिसिस्ट करना। एंटोनिम्स क्या हो जाएंगे, let go, let go and encourage, continue, and Sidhu can not forbear love at any joke. Fine, so so this was the last word guys, ठीक है, एंड प्लीज़ वीडियोस को हमेशा अंत तक देखिए, एंड मैं पीडीएफ भी इसका शेयर कर दूंगा, इसका लिंक। uh, तो चलिए गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए थैंक यू।